हालो एवरिवन एवन रसी में बहुत बहुत स्वागत है आपका वैसे एक बात है दो चीज़े हर रेक्ति के पास होनी चाहिए एक तो patience जब हमारे पास करने के लिए कुछ नहीं हो और एक attitude जब हमारे पास सब कुछ हो क्योंकि जिस वाक हमारे पास कुछ नहीं होता है उस वाक बहुत जरूरी होता है patience रगनाimet चोcol की normally हम सब लोग हो देते हैं बहुत इंपैसेंट हो जाते हैं, परिशान हो जाते हैं, अधीर हो जाते हैं मैंने उन लोगों को भी देख ग्धाया है कि अगर कुछ नहीं है मैं आपके पास भी तो बहुत सारी चीजें ऐसी भी होती है जो हमें दिख नहीं रहती है तो भी हम अगर उस तरोग ध्यान दे तो हमें लगजा कि कितना कुछ है जो हम कर सकते हैं तो ऐसी ही बहुत अच्छे चीजी recipes हम try कर सकते हैं जी हां एक बहुत इसमें के ओता है इंफ्रेस्ट आता है बहुत चीज़े ऐसी होती है जो हम पहले बना चुके होते हैं तो वह हमारी बोरिंग हो जाती है लेकिन जब कुछ रेसिपी में कुछ नई चीज़े सीखते हैं तो उसको बनाने में एक हमें उमंग लगती है, एक सुनीता दिनानी जी और यह बहुत ही अच्छा स्ट्रीट फूड है अगर आप नाम सुनेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा इसके ऑफेंटिक रेसिपी है हमारे पास सोया चाप है तंदूरी सोया चाप जोगी आजकल यूथ बच्चे इसे बहुत ही चाप से खा आपका बहुत बहुत शुक्रिया सुन्दा जी सोया चाप की रेसिपी हम सिखा रहे हैं हमारे व्यूर्स को सुया चाप आपने देखा होगा कि इस प्रीट फूडर वहां इतिनी भी लगी रहती है बिल्कुल जिसे मोमो सुए चीजियों कि आजको सोया चाप काफी इन हो ग बिल्कुल आपने बात की पेशन्स की आई टोटली एग्री विद यू पेशन्स वो चीज है जो मुश्किल के समया आपने थोड़ा सब्र किया पेशन्स किया तो यानि समझों कि आपने उस मुसीबत को आदा वैसे ही जीत लिया है तो पेशन्स वाकी बहुत जरूरी है किस तो वर्तिका यह है सोया चाब हमारी वीवस को भी दिखा देते हैं यह बजार में रेडिमेट मिलती है इन फ्यूचर कभी टाइम मिला तो मैं यह भी बनाना सिखाऊंगे क्या पिसे गर्मी भी बना सकते हैं तो यह पको बजार सी इसली मिल जाएकि और आजकल तो आपको हर जगे मिल जाती है यह तो वर्तिका यह हंकट है यह तकरिवन एक कप है दई को हमने बन के इसको गाड़ा कर लिया है ठीक हम इसमें सारा मैरीनिशन तियार करेंगे इसके लिए सबसे पहले हम ले रहे हैं आदा चमच गार्डिक पेस्ट आदा चमच जिंजर पेस्ट नहीं क सूखे मसाले सबसे पहले हम ले रहे हैं सौट एसपर टेस्ट लाल मिर्च यह भी आपके स्वाद के अनुसार होगी थोड़ा सा इसी में हम डाल देंगे चाट मसाला ठोड़ी काली मिर्च और थोड़ा हम डालेंगे इसमें तंदूरी कलर तो जो सुन्दर सा कलर आता है वो ऑजगा हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे हो हुआ हो है हुआ है कि हना मानारा रसपी का तंदूरी चाप अड야 मल्य मैं यह यह मैंने एक चमच के करेफ तंदूरी मसाला डाल दिया है और यह तंदूरी मसाला वही है, जो हमें मार्केट में इसकी अविलेबर हो जाता है, तंदूरी मसाले के नाम से जे, इसी में हम डालेंगे दो चमच तेल, अच्छा, ठीक है? अब एक वैसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इस सब चीज़े हमारी अच्छे से मिल गई है जो हमारी सोया चॉप है उसको हम थोड़ा पिक कर लेंगे ताकि इसका मारी निशन अच्छे से हो जाए बिल्कुल ओल अबर इसको हम अच्छे से पिक कर लेंगे यह आप फोक से भी कर सकते हैं मैं नाइफ से कर रही हूँ करते हुए हम इसे किस मिक्षर में डाल देंगे इस मेरिनेशन में इसको आपको कम से कम तेट से 2 गंटे रखना है अगर पूरी राप के लिए रखते हैं तो वैलन गुल उसे इसका सारा फ्लेवर इस चाप के अंदर अच्छे से आ जाएगा पर कम से कम एक घंटा तो इसमें करके आप इसे फ्रीज में रख लीजिए अच्छा ने तो यह मेरिनेशन खटा होने के चांस रहते हैं जैसे कि आगे गर्मिया आ रहे हैं बिलकुल तो इसका फ्रीज में रख दीजिए तो इसे यह खटा नहीं होगा ठीक है अब तक आप आप यह करिए मैं वीवर स लिए हैं उससे आएगा साथ में डाला है चाट मसाला नमक ली है लाल मिर्श ली है और इसको एक अच्छा सा कलर देने के लिए हमने यहां पर तंदूरी कलर का यूज किया है तो अगर आप देखते होंगे मार्केट में उसको जो जो कलर होता है वह भी थोड़ा से डिफरे आप में अद्राक और लेसून का पेस्ट इसमें यूज रहा है तो वही सारी चीजे है लेकिन इसका जब फ्लेवर है वो तो बहुत ही डिफरेंट आएगा तो अभी तो यह सीजर सुंदर जिर इसके पर कोट कर दी है लेकि जब आप अपने घर में बनाए तो कम से कम इसको एक हंटा मारीनेशन के लिए जरूर रखिएगा और अगर आप इसको ओवरनाइट पुरा फ्रिज में रख सकते हैं तो बहुत ही अच्छा उसका एफेक्ट आता है तो चलिए अब देखते है किसमें आगे क्या करना है इसमें हम डालेंगे दो बड़े चमच तेल चीक है आ आप चाहे तो आदा तेल आदा बटर भी डाल सकते हैं तरह तो ऑलिव ओई बडाल सकते हैं चाहे तो देसीगी में भी बना सकते हैं तो कि यह सारी चैस आपके उपर है अब इसके अदर हम यह मैरीनेट किवी चाप डाल देंगे इसको बनो तरफ से जीम्च करते वे इसको हलका हलका सा हम पके ? इस को इस ऐसी करना है कर सकते हैं अगर मायु मैजर में मैं अचको बहुत कर सकते हैं खेल से भी अच्टो कर सकते हैं जैसे कि आप देखरें मसाला इस पर पूरा कोट होता जा रहा है दई का जो मॉस्चर है वो सूपता जा रहा है तो इस पर वो अच्छे से कोट हो रही है तो बस ही हमारे चाप तयार हो गई है यह कि हम इसे सिल्वर फॉइल से रैप कर लेते हैं अच्छा इसकी प्रेजेंटेशन भी अच्छी हो जाएगे साथ ही हमारे हाथ भी खराब नहीं हमरे वर्तिका इस चाप पे हम हलका सा चाट मसाला डाल देंगे चीके साथ ही थोड़ा लाइम जूस यह हम तब कर जो हम सर्फ कर रहें एक् साथ ही हामे से प्याज के लच्छे थोड़ी घाजर और साथ ही थोड़ी हरी मर्च जपीस के साथ बहुत अच्छी लगते हैं बिल्कुल तो यह हमारा कमप्लेटली तयार हो चुका है तंदोरी सोयाचाप तो आपने देखा कि यह जो सोयाचाप बने हैं यह दिखने में इतने सुन्दर और एंदिशियस लग रहा हैं और तो ना सिफ हमने सोया चाप बनाना सीखा है, तंदूरी फ्लेवर का, बलकि हम इसके एक प्रेजंटेशन भी सीखिए, कि किस तरीके से आप इसको प्रेजंट कर सकते हैं, तो इन में जब आप डाइनिंग को इसको आप सर्फ करेंगे ना, तो मतब देखने वाले को लगे का वाव गया, मजा आ गया, तो वही ऐसी एक शांदार रेसिपी आप सब के लिए है, लाइए सनीता जी, देखने में बेहत खुबसूरत लग रही है, तो वर्तिका जी, ये रेसिपी, ये सोया चर दिखने में चितनी अपीलिंग है, आइम डेम शो, टेस्ट में भी ये उतनी ही लाजवाब है, तो देख रहे हैं हो, कि ये दिखने में कितने सुंदर लग रहे हैं, और ये बनाने में भी उतनी ही आसान है, क्योंकि आपने दे फुलके, पनाथे, लच्छा नान, मिसी रोटी के साथ ही बहुत अच्छा लगेगा, तो सबसे बहले जान लेते हैं, कि ये तयार किस तरे से किया जाएगा, तो सुनिता जी, सोया लबाबदार बनने जा रहा हैं याँपर, बहुत अच्छी रेसिपी है, और एक्शली ये फुल लोग प्रोटीन है, इसमें काफी प्रोटीन कंटेंट जादा रहते हैं, तो ये जो बढ़ते बच्चे हैं उनके लिए, जो स्पोर्ट्स में हैं उनके लिए, प्लस जो वर्किंग लेडी हैं या जो मोनो पास के करीब जाने हैं उन लोगों के लिए काफी तो हमारी रेसिपी चल रही है, सोया चाप की, नेक्स सेग्मेंट में हम बनाएंगे इसका मेंन कोर्स, अभी हमने बनाए इसका स्टार्टर, जी अब हम नेक्स सेग्मेंट में बना रहे हैं इसका मेंन कोर्स, ठीक है सुनिता जी नाम होगा इसका सोया लबाबदार, जैसे क जी तेल गरम हो रहा है इसके साथ साथ हम डालेंगे दो तीन बे लीफ यानि कि तेज पत्ता चार पांच काली मिर्च और दो ये डोड़ा यानि कि बड़ी इलाचे इनको हम साथ में डाल देंगे इसी के साथ हम डाल देंगे प्याज स्याज है तकरीबन दो मीडियम साइज के इनको कि मैंने फाइन चाप कर लिया है इनको आप में इनकी जो चॉपिंग या वह इंदो फाइन करी लिए स्मिंदा जी इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन करना है अच्छा जी के स्मीत है जी तो देले यहां पर प्याज है स्मीता जी मैं देख्री हूं गलता जा रहा है इसका कलर भी चेंज हो रहा है और क्योंकि हमने फाइन चॉपिंग खर रहे है तो गल्डने में तरह था पाइन भी नहीं लग रहा है बिलकुल बस हमें थोड़ा गल आने तक पकाना है जैसे यह अच्छा सा कला पने लगा है इसमें हम डाल देते हैं थोड़ी सी लाल मिर्च ठीक है थोड़ा सा दॴनियाachtet geschावjust जैस के तोड़ी से अच्छे से मिला लेंगे चीक है सुनीता जी अब हम डालेंगे इसमें टमाटर बेस्ट चीक है जो के होगी तकरीबन दो टमाटर की चीक है अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला है एक बार टमाटर तो खोड़ा बून ले चीक है तो यह टमाटर है वह बहुत अच्छी से पक जाना चाहिए हम डालें थोड़ी काली मिर्च की सीवी इस अपने टेस्ट के अच्छीक ले सकते हैं बिल्कुल साथ ही सॉल्ट एसपर टेस्ट टेस्ट ठीक है इन सब को हम एक बार और अच्छी से बून लेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं ग्रेवी ओइल छोड़ने लग गई है यह जो स्वया चाप है इसको मैंने छोटे-छोटे रिंक्स में काल दिया है अच्छा काटते और इसके फिर जो लेयर से उसको मैंने थोड़ा खोल दिया है अब इन सब को हम इसमें डालेंगे ठीके तब एक बार इनको हम फिर अच्छे से बूनेंगे ठीके इसमें यह की मसाले हमारे जले नहीं तो जितने हमें चीजिये दाबनी थी हम भूछ हमें इसमें एट कर दिये अभी और वी चीज एए और वी चीजह एंगे इसमें अच्छा जे तो अभी थोड़ा पकड़ा है जे जिसे की हमारा यह मिक्स्चर है जो सोयाखाप रहता है, वह बीज परण होता है जो इस उभण मिर्च मसाल रहता है। यहां पर तयार हो रहा है, फरस्ट और चीज है कि जो प्याज है उसकी चॉपिंग है वो काफी फाइन करी गई और अच्छे से पकाया गया, साथ में हमें थोड़े से गरब मसाली लिए जो आपने अभी देखे यहां पर अलका सा काले मेश, बड़ी लाइची, तेज पता है अपर हमने इस पे अधर लसुम का पेस्ट यूज किया, तेमाचा प्यूरी हमने उसका रही है, जो भी चीज आप डाल रहे है वो बात अच्छे से पकनी चाहिए, आप इसको स्लो तो मीजियम, स्लो तो मीजियम करते करते आप इसको पकाते रहीएगा, तरकि यह जो सबसी पन रही है, इसे अगर बेवी पकेगी नहीं, तो बिल्कुल भी अच्छी लगेगी, साथ में हमने सिंबल मसाले लिया है, जिसे लामाद लालमेश पाउजर है, खल्दी पाउडर बहुत जरासा है, साथ में हमने लिया है धनिया पाउडर, और इस सारे मसाले एड हो चुके अब फिर आप सबसी में आप इसको एड़ करके अच्छे से कुट करें, तो यह जो प्रोसीजर है वो अब तक का तो हो चुका है, अब देखना यह है कि इसमें आगे क्या करना है, तो क्योंकि यह बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा लगता है खाने में, तो जो अच्छे से कुख हो गए, हमने जो सोय है, वो भी इसके इंदर डाल दिया है, अब देखने क्या करना है, तो बड़ते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, सब कुछ अच्छे से मार जोगे एक दूसरे में, अब हम इसी दर्मान डालेंगे, खोया, अच्छा, इब खोया डाल अच्छे से मिल्किया है, अब भारी है, मलाई की, जो में एंड में डालनी है, बिल्कुल, यह जो मलाई होती है, दूदबानी, वही ली है, जै-जै प्रसुनिता जी, रेड़ी हो चुकी है, जी वर्तिका, अभी हमारी तयार हो चुकी है, तो वर्तिका, लास्ट में हम इसमें डालेंगे, एक सी दो चमच देसी की, साथी कुछ हरादनिया, जो उसकी श्वा को और बढ़ाएगा, और प्रेजन टेबल करेगा, साथी थोड़ कर देंगे हम बन, इसको मिक्स कर देंगे, तो यह हमारी स्वाया लबाबदा तयार हो चुकी है, बारिये से सर्व करने की, जी पिसमें था जी, तो वर्तिका, यह हमारी स्वाया लबाबदा तयार है, इसे हम सर्व कर देते हैं, जैसे कि आपने बता है, इसे चावल, रोटी नान पराथा रूमाली रोटी किसी के साथ भी अपन सर्व कर सकते हैं थोड़ा सा हराधनिया और डाल देंगे तो यह तैयार हो चुक है हमारी स्वया लबाबदा चीक है सुनिता जी सोया लबाबदा रेडी हो चुका है तो यह है हमारा सोया लबाबदा तो यह देखिए इस दिखने में कितनी खुबसूरत लग रही है इंदम टैंपिंग और इसमें कुछ बातों का ध्यान रखें कि जिसे जब प्याच है वो भी अप्स लोटू मीडियम पे आप इसको बद अच्छे से कुक करिएगा ग्रेवी इसके बद अच्छे से कुक होनी चाहिए और साथ में अगर आप एक चीज यह भी देख रहे है कि लबाबदा इसलिए है कि इसको हमने काफे अच्छे से मदलब ऐसा नहीं है कि सोया आपको अलग से नजर आ रहा है उसको हमन हमने इसमें यूज करिए उससे टेस्ट आएगा अपने इसमें मावा डाला है तो दो इंग्रिएंट ऐसे हैं जो कि इसको जरूरी है साथ में इसमें किचिन के मसाले का यूज किया है तो कुछ बातों को आप नोट डाउन करके लग लग लिजे वागे सिंपल मसाले सिंपल चीजें हैं आप घर में जरूर से बना कर देखिएगा तो देखिए थोड़ा सा पेशेंस अगर आप रखेंगे अपनी रसोई में तो हर रेसिपी आपसे अच्छे बनेगी क्योंकि हर रेसिपी का अपना एक जोडिशन होता है अपना बनाने का तरीगा होता है कुछ चीज तो इन सब चीजें कर सिखिए आपसे अच्छी बनेगी इस सब्सक्राइब कर हमें हरी सब्सक्राइब करें गया उसके बहुत शांदर सबसी भी बन गई तो चली इस तरह से आप भी अपनी घर में बना कर देखिएगा और अपना ध्यान रखिएगा थाक्यू सो मच